नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel RPSC maker पर। दोस्तों, हमारा जो टॉपिक था एम एस वर्ड वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। उसके लगभग हमने सौ क्वेश्चन के आसपास किए थे दोस्तों। अब जो हमारा टॉपिक रहने वाला है आगे का नेक्स्ट, वो है M S Excel, Microsoft Excel. तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पे फर्स्ट बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे आपको हमारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का अपना वीडियो। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, एक वर्कशीट में रेंज होती है। एक वर्कशीट में जो रेंज होती है वो कितनी होती है दोस्तों? वो रेंज होती है कौन सी होती है? सेलों का समूह है, सीटों का समूह है, एक कमांड, उपरोक्त सभी। तो दोस्तों आप सोच के बताइए क्या होगा? सेलों का समूह है। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। Question number two, Microsoft Excel 2010 में बनी फाइल को कहते हैं। तो क्या कहा जाता है? वर्कबुक, वर्कशीट, सीट, नोटबुक। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा जो पूरी फाइल होती है उसको बोला जाता है वर्कबुक या वर्क स्प्रेडशीट, वर्कबुक या spreadsheet. Question number third, Excel में वर्कशीट के पहले सेल का एड्रेस होगा। जो पहली सेल होती है उसका एड्रेस क्या होगा दोस्तों? फर्स्ट होगा, ए वन होगा, वन ए होगा या इलेवन होगा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ए वन। जो पहली सेल होती है उसका नाम होता है ए वन। ठीक है दोस्तों, फिर है क्वेश्चन नंबर फोर, एक्सेल में जहां पॉइंटर उपस्थित है वह सेल कहलाता है। तो वह सेल हो जाएगा दोस्तों एक्टिव सेल। क्या हो जाएगा? एक्टिव सेल हो जाएगा। निम्न में से कौन सा फॉर्मूला सही नहीं है? तो इसमें से कौन सा सही नहीं है वो हमें देखना है। क्या ऑप्शन ए होगा या फिर बी या फिर सी या फिर द? तो जो सही नहीं है वो कौन सा होगा? देखो इक्वल्स टू ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है, लेकिन ये जो है इससे पहले इक्वल्स नहीं लगा है तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा कि ये फॉर्मूला है सही नहीं है। रो और कॉलम का कटाव कहलाता है। जो रो और कॉलम होती है, ये रो होती है और ये होती है, सॉरी ये तो कॉलम होती है और ये रो होती है।
ये कॉलम और ये रो, तो इनके कटान बिंदु से जो बनेगा ये बीच वाला हिस्सा है, तो ये क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा सेल। क्या कहलाएगा दोस्तों? सेल होता है। ऑप्शन नंबर ब हमारा राइट आंसर हो जाएगा। Question number seven, tab scrolling button का कार्य करता है। कौन कार्य करता है? अलग अलग वर्क शीट देखने के, अतिरिक्त रो देखने, अतिरिक्त कॉलम देखने, अतिरिक्त सीट टैब देखने। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा हमारा राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर द, अतिरिक्त अतिरिक्त सीट टैब देखने। फिर है क्वेश्चन नंबर एट, एक सेल में एंटर किए गए नंबर तथा फॉर्मूले कहलाते हैं। तो वो फॉर्म नंबर और फॉर्मूले क्या कहलाते हैं दोस्तों? वो कहलाते हैं दोस्तों, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर से लेबल्स। सेल पॉइंटर को अगली शीट पर ले जाने के लिए किस कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों जो सेल होता है अपना सेल पॉइंटर होता है उसको अगली शीट पर ले जाने के लिए दोस्तों वो हो जाएगा उसका right answer control plus page down, control plus page down, option number से हमारा राइट आंसर हो जाएगा। Question number ten, Microsoft Excel 2010 में नई शीट इंसर्ट करने के लिए किस कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो जो नई शीट होती है वो इंसर्ट करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है दोस्तों? वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा शिफ्ट अल्ट और F one, shift plus alt plus F one, इन कुंजियों का आपस में उपयोग किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, एक्सेल में खालिस्तान बटन द्वारा सेलों के डेटा को जोड़ सकते हैं। तो किसके द्वारा? Option number A autofill, auto correct, auto sum, auto format. तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा दोस्तों ऑटो सम, ऑप्शन नंबर से हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, एक्सेल में आपकी मासिक ऋण भुगतान मंथली मोर्टेज मोर्टेज पेमेंट की गणना के लिए किस फंक्शन का उपयोग करेंगे? PV, PMT, NPER, NPV। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा option number B PMT, option number B हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, वैल्यू एंट्री किन किन से मिलकर बनती है? जो वैल्यू एंट्री होती है वो किन से मिलकर बनती है? संख्याएँ, गणितीय चिन्ह, दशमलव अंक, उपरोक्त सभी। तो दोस्तों जो वैल्यू एंट्री होती है वो इन सभी से मिलकर बनती है, संख्याएँ, गणितीय चिन्ह और दशमलव अंक, उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। Question number fourteen, formula, formula entries दो प्रकार हैं। कौन कौन से प्रकार हैं? Relative, absolute, mixed, absolute, mixed, relative और कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, relative absolute. Question number fifteen, Excel को रन विंडो द्वारा चलाने के लिए कोड टाइप करते हैं। कौन सा code? Excel, Win Excel, M S Excel और एम एस एक्सेल, ये दोनों सेम ही है दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा option number A, Excel. Question number sixteen, Microsoft Excel 2010 workbook का एक्सटेंशन होता है। जो एक्सटेंशन, जो भी फाइल हम सेव करते हैं तो उसके जो लास्ट में क्या आता है, उस जैसे वर्ड, वर्ड फाइल होती है तो उसमें तो आता है डॉट डी ओ सी। तो इसमें क्या आएगा दोस्तों? इसमें आएगा डॉट, ऑप्शन नंबर द हमारा होगा right answer, dot X L S X. कौन से में? 2010 में। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्न में से कौन एक्सेल का डेटा टाइप नहीं है? नंबर, करेक्टर, टेक्स्ट और डेट। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा character, option number B. Excel question number eighteen, Excel file workbook में बाय डिफ़ॉल्ट कितनी शीट होती है? तो एक्सेल पर वो जो फाइल होती है वर्कबुक, उसमें जो बाय डिफ़ॉल्ट शीट होती है वो होती है दोस्तों दो होती है, पाँच होती है, तीन होती है, वो होती है तीन। कितनी होती है? तीन वर्कशीट आती है। फिर है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, एक्सेल 2010 में किस ऑप्शन द्वारा डेटा और सूचनाओं को आसानी से समझने या आकर्षक तरीके से विजुअल रूप में प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है? तो इसका क्या होगा right answer? Chart, table, picture, graphics. तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा chart. Question number twenty, web के लिए एक इंटरेक्टिव वाइपोर्ट टेबल बनाने के लिए आप निम्न में से किस वेब कंपोनेंट का उपयोग करेंगे? तो वाइपोर्ट टेबल बनाने के लिए होता है दोस्तों pivot table report, option number B हमारा राइट आंसर हो जाएगा, pivot table report.
फिर क्वेश्चन है ट्वेंटी वन, एक्सेल है तो एक्सेल क्या है दोस्तों? एक्सेल क्या है? Spreadsheet program, database program, word processing program. तो क्या होगा इनमें से? ऑप्शन नंबर द हमारा राइट आंसर होगा spreadsheet program. Question number twenty two, Excel sheet को वेब पेज के रूप में सेव करने की कमांड होती है। तो एक्सेल शीट को वेब पेज के रूप में कमांड करने की जो सेव करने की जो कमांड होती है वो कौन सी होती है? Web page, save as, web page, web page preview, वो कोई नहीं। तो दोस्तों हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा option number B, save as web page. Question number twenty three, निम्न में से कौन सा टैब माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2010 में नहीं होता है? तो कौन सा नहीं होता है? Tools, formulas, review, page layout. तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए टूल्स, ये ऑप्शन उसमें नहीं होता है। किस कमांड द्वारा चुनी हुई सेल रेंज को प्रिंट क्षेत्र के रूप में परिभाषित करते हैं? तो क्या हो जाएगा? Print area, set print area, clear print area, print preview. तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा set print area, option number B हमारा राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, निम्न में से कौन वैध सेल एड्रेस नहीं है? तो कौन सा नहीं है? Option number A U X twenty five, A one, X F D one, one B. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द वन बी. कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर द वन बी. तो दोस्तों आज के जो हमारे ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है वो हमने कंप्लीट कर लिए हैं। दोस्तों इनमें से आपके पच्चीस में से आपके कितने सही हैं? यदि आपके पच्चीस में से बीस क्वेश्चन सही हैं तो आपकी तैयारी अच्छी चल रही है दोस्तों। और दोस्तों ऐसे ही क्वेश्चन मैं आपके लिए आगे और लेके आते रहूँगा। तो दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चनों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।